और एक चीज़ जो है इस गाड़ी में हमको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि इस गाड़ी को लेने में हमको कितना पैसा खर्च करना पड़ा, एक शोरूम प्राइस क्या है, Onroad price क्या है, और इस गाड़ी के साथ अगर आप ये गाड़ी लेते हो तो इसके साथ में एसेसरीज़ आपको क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक शोरूम प्राइस का, तो ये पड़ जाता है एक लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ पचपन रुपये और Onroad price का बात करें तो पड़ जाता है दो लाख पाँच हज़ार। याद रखिएगा ये जो दो लाख पाँच हज़ार हमने आपको Onroad price बताया तो ये एग्जैक्ट प्राइस नहीं है, ये राउंड फिगर हमने बताया, कुछ कम लगा था तो वो हमको मतलब याद नहीं है कि कितना लगा था। अब बात करते हैं कि जितना पैसा हमने इसको ख़रीदने में ख़र्च किया है उतने में हमको गाड़ी के साथ क्या-क्या मिलता है। तो देखो, जितना पैसा हमने खर्च किया इस गाड़ी को ख़रीदने में उतने में हमको सिर्फ ये गाड़ी मिलता है और कुछ भी नहीं मिलता। मतलब एसेसरीज़ के नाम पे ज़ीरो है इस गाड़ी के साथ, सिर्फ एक हेलमेट मिला है इसके साथ और उसमें भी साला हेलमेट का वाइज़र नहीं है। बताओ, मतलब दो लाख पाँच हज़ार हमने खर्च किया, उसमें एसेसरीज ज़ीरो और साथ में जो हेलमेट मिला उसमें भी वाइज़र नहीं है। और जो भी आपको एसेसरीज़ का रिक्वायरमेंट है तो वो जो भी आप मतलब लगाना चाहोगे तो उसका अलग से पैसा देना पड़ेगा। तो दो एसेसरीज़ हमने अपने गाड़ी में लगाया है, मतलब अभी तो नहीं है, मतलब लिया है इसके साथ, तो उसका जो है हमको अलग से पैसा देना पड़ा। एक लेग गार्ड और एक इंजन गार्ड। लेग गार्ड का प्राइस जो है वो तैंतीस सौ रुपये हमको पड़ा और इंजन गार्ड का जो प्राइस है वो चौंतीस सौ उनचालीस या चौंतीस सौ उनसठ रुपये ऐसा कुछ था। तो वो दो चीज़ हमने इसके साथ ख़रीदा है। हालांकि अभी दोनों चीज़ हमारे गाड़ी में लगा हुआ नहीं है, लेग गार्ड भी नहीं है और इंजन गार्ड भी नहीं है। तो इसका रीज़न ये है कि सर्विस सेंटर में अवेलेबल नहीं था, उन्होंने बोला कि एक बार जब आ जाएगा तो हम लगा देंगे। वैसे फर्स्ट सर्विस के लिए जाएंगे गाड़ी को लेके तो उस टाइम पे लगवा लेंगे। और एक चीज़ जो है इस गाड़ी में हमको बिल्कुल भी पसंद नहीं है वो है इसका वारंटी, मतलब इंजन का वारंटी। ये जो गाड़ी आप ख़रीद रहे हो इसके साथ वारंटी जो कंपनी प्रोवाइड करता है इंजन का वो सिर्फ एक साल प्रोवाइड करता है।
ये भगवान क्या जुल्म है।
मतलब यार कोई बंदा इतना पैसा खर्च कर रहा है गाड़ी ख़रीदने में और उसके साथ मतलब कंपनी एक साल का वारंटी दे रहा है, तो ये थोड़ा सा मतलब अजीब है, मतलब बिल्कुल भी अच्छा सा नहीं लगा। अब इस वजह से हो सकता है कि बहुत सारे जो कस्टमर्स है वो गाड़ी को मतलब लेने से इनकार कर जाए, क्योंकि यार दो लाख पाँच हज़ार रुपये इसका Onroad price है और उसके साथ इंजन का वारंटी जो है एक साल मिलता है, तो ये थोड़ा सा मतलब ठीक नहीं लगा। बाकी आप कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। हालांकि मैंने इसके साथ एडिशनल वारंटी हमने लिया हुआ है, मतलब तीन साल का एडिशनल वारंटी हमने लिया है, तो टोटल जो है हमारा चार साल का वारंटी इस गाड़ी के साथ मिल जाता है। अब वारंटी लेने में भी हमको जो है पैसा देना पड़ा, जो तीन साल का एडिशनल वारंटी हमने लिया तो उसके लिए हमको सत्ताईस सौ निन्यानवे रुपये मतलब कि अट्ठाईस सौ रुपये देने पड़े। तो यहाँ से जो है अगर टोटल कॉस्ट हम कैलकुलेट करें गाड़ी का तो हमको जो है दो लाख पंद्रह हज़ार के आसपास आ जाता है।
तो फाइनल जो प्राइस हमको पड़ा, जो कॉस्ट पड़ा इस गाड़ी को शोरूम से बाहर निकालते वक्त, मतलब कि सब कुछ करके, तो हमको दो लाख पंद्रह हज़ार रुपये मतलब खर्च करना पड़ा टोटल इस गाड़ी को लेने में। दो लाख पाँच हज़ार में तो कुछ भी नहीं मिलता, और जो तीन चीज़ हमने एडिशनल इसमें ऐड करवाया तो टोटल कॉस्ट हो जाता है दो लाख पंद्रह हज़ार रुपये। बाकी आप देख लीजिए। और हाँ, एक चीज़ और, ये जो सारा कुछ हम आपको बता रहे हैं ये बिहार का है, मतलब बिहार में थोड़ा सा टैक्स ज़्यादा है तो हमको प्राइस इतना पड़ा। बाकी आपके स्टेट में ये हो सकता है पाँच से सात हज़ार मतलब ऊपर नीचे हो सकता है। बाकी अगर इसको झारखंड से कंपेयर करें तो अगर ये गाड़ी को हम झारखंड से परचेज़ करते तो ये हमको पाँच से सात हज़ार रुपया कम पड़ता, क्योंकि झारखंड में थोड़ा सा टैक्स कम है तो प्राइस कम पड़ता है। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत सारे लोग आते हैं, वीडियो देखते हैं और पतली गली पकड़ के निकल लेते हैं, चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं करते। ऐसा मत कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक न्यू फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखें।